रोज खाए मखाना और इन 6 बीमारियों को करें टाटा मखाना एक हलका फुलका स्नेक्स है जिसे हम सूखे मेवों में शामिल करते हैं अगर इसे नियमित तौर पर सही तरीके से अपनी डाइट में शामिल किया जाए तो इसके अगगिनत सेहत लाब पाए जा सकते हैं और सेहत के अन्य लाब पाना चाहते हैं तो सुबह खाली पेट चार मखाने खाएं इनका सेवन कुछ दिनों तक लगातार करें 1. आप मखाने के चार दानों का सेवन करके शुगर से हमेशा के लिए निजात पा सकते है इसके सेवन से शरीर में इंसुलिन बनने लगता है और शुगर की मात्रा कम हो जाती है फिर धीरे धीरे शुगर रोग भी खत्म हो जाता है 2. दिल के लिए फाइदेमंद मखाना केवल शुगर के मरीज के लिए ही नहीं बलकी होट अटेक जैसी गंभीर बीमारियों में भी फाइदेमंद है इनके सेवन से दिल स्वस्थ रहता है और पाचन प्रिया भी दुरूस्थ रहती है 3. तनाव कम, मखाने के सेवन से तनाव दूर होता है और अनिद्रा की समस्या भी दूर रहती है रात को सोने से पहले दूद के साथ मखानों का सेवन करें और खुदफर्प महसूस करें 4. जोडों का दर्द दूर, मखाने में कैल्शियम भरपूर मात्रा में होता है इनका सेवन जोडों के दर्द, गठिया जैसे मरीजों के लिए काफी फाइदेमंद साबित होता है 5. पाचन में सुधार, मखाना एंटी आक्सीडन्ट से भरपूर होता है जो सभी आयूवर्ग के लोगों को आसानी से पच जाता है इसके अलावा फूल मखाने में एस्ट्रीजन गुन भी होते हैं जिससे यह दस्ट से राहत देता है और भूख में सुधार करने के लिए मददगार है 6. किड्नी को मजबूत फूल मखाने में मीठा बहुत कम होने के कारण यह स्प्लीन को डिटॉक्सिफाइ करता है 7. किड्नी को मजबूत बनाने और ब्लड को बहतर रखने के लिए खानों का नियमित सेवन करें वीडियो पसान डाई हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें वीडियो को अपने फ्रेंड्स में धन्यवाद